हेलो गाइस, तो स्वागत है आज आपका इस न्यू minecraft की एक और वीडियो के अंदर। तो इस वीडियो के अंदर हम करने वाले हैं नेदराइट के armor को फुल इंचेंट और नेदराइट के टूल्स को भी इंचेंट करने वाले हैं। तो अगर जो आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब। सबसे पहले हम अपने हेलमेट को इंचेंट करने वाले हैं। तो मैं बताने वाला हूँ कि आप अपने डायमंड के armor को नेदराइट में कैसे अपग्रेड कर सकते हो। तो आपको अपग्रेड गियर में आ जाना है और सबसे पहले आपको रखनी है एक किस्म की टेम्पलेट और बीच में रखना है आपको डायमंड का हेलमेट और लास्ट में रखना है आपको नेदराइट की इंगट। तो चलिए अब इसको इंचेंट करते हैं। तो सबसे पहले आपको इसके ऊपर इंचेंटमेंट लगानी है आपको रेस्पिनेशन थर्ड, जो कि आपके वाटर टाइम को इंक्रीज करता है, यानी पानी में रहने के टाइम को बढ़ा देता है। फिर आपकी एक्वाफिनिटी फर्स्ट, जिससे कि आपकी पानी में माइनिंग करने की स्पीड बढ़ जाती है। उसके बाद में आपके प्रोटेक्शन फोर, जो आपको सही मॉब से प्रोटेक्ट करता है। और उसके बाद में आपकी माइनिंग, जिससे कि आप एक्सपी लेकर के इसको हील कर सकते हो। और इसके बाद में आपकी थोड़ा थर्ड, जिससे अगर जो कोई मॉब आप, आप पर अटैक करेगा तो उल्टा उसको डैमेज लगेगा। फिर है आपकी अनब्रेकिंग थ्री, जो इसकी ड्यूरेबिलिटी को बढ़ाता है। तो यस ऑल राइट गाइस, हमने अपनी सारी इंचेंटमेंट लगानी है जो कि आपने देख ली है, मैंने सबको फुल डिटेल के साथ बताया। तो चलिए अपनी नेक्स्ट करते हैं अपनी चेस्ट प्लेट को इंचेंट। तो सबसे पहले वो क्या करना है, आपको एक नेदराइट की चेस्ट प्लेट ले लेनी है और इंचेंटमेंट बुक है। तो चलिए अब इनको इंचेंट कर लेते हैं हम सबको। तो आपको सबसे पहले इसके ऊपर इंचेंटमेंट लगानी है प्रोटेक्शन फोर, जिससे कि सभी मॉब से इसको प्रोटेक्ट करेगा। और उसके बाद में लगानी है आपको मैनिंग, जिससे कि आप एक्सपी लेकर के इसको हील कर सकते हो। और फिर लगानी है आपको थोड़ा थर्ड, जिससे कि कोई मॉब आप पर अटैक करेगा तो उल्टा इसको डैमेज भी लगेगा। और उसके बाद में आपके अनब्रेकिंग थ्री, जो इसकी ड्यूरेबिलिटी को बढ़ा। तो यहाँ पर भी मैंने अपनी चेस्ट प्लेट को फुल इंचेंट कर लिया है, अपनी सारी इंचेंटमेंट लगा दी है। तो अब बारी है अपनी leggings को इंचेंट करने की। तो चलिए leggings के पास चलते हैं और अपनी सारी इंचेंटमेंट बुक को और नेदराइट की leggings को निकाल लेते हैं और इसको करते हैं फिर हम इंचेंट। तो चलिए अब इसको इंचेंट कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको इसको यहाँ रख देना है और सबसे पहले लगानी है आपको प्रोटेक्शन फोर, जो आपको सभी मॉब से प्रोटेक्ट करता है। और उसके बाद में लगानी है आपको मेंडिंग, जिससे कि आप एक्सपी लेकर के इसको हील कर सकते हो। और उसके बाद में लगानी है आपको थॉर्नस थर्ड, जिससे कि अगर कोई मॉब आप पर अटैक करेगा तो उसको डैमेज लगेगा। फिर लगानी है आपको अनब्रेकिंग थ्री, जिससे कि आप इसकी ड्यूरेबिलिटी को बढ़ा सकते हो। तो यहाँ पर मैंने अपनी leggings को भी फुल्ली इंचेंट कर लिया है और सारे इंचेंटमेंट को लगा दिया। तो अब बारी अपने बूट्स को इंचेंट करने की, वो भी नेदराइट के। तो चलिए नेदराइट के बूट्स और कुछ इंचेंटमेंट बुक को ले लेते हैं। तो अब बारी अपने बूट्स को इंचेंट करने की, तो जल्दी से चलिए इसको इंचेंट कर लेते हैं। सबसे पहले आपको बूट्स को यहाँ रख देना, फिर लगानी है आपको साउल स्पीड थर्ड, जिससे कि आपकी साउल पर चलने की स्पीड बढ़ जाएगी। और फिर आपकी डेप्थ स्ट्राइडर थर्ड, जिससे कि आपकी पानी में तैरने की स्पीड बढ़ जाएगी। फिर है आपकी फेदर फॉलिंग फोर, आप फुल हेल्थ पर एक सौ तीन ब्लॉक की हाइट से गिरोगे आप तब भी हाफ हार्ट पर बच जाओगे। फिर आपकी प्रोटेक्शन फोर, जो आपको सही मॉब से प्रोटेक्ट करेगा। और उसके बाद में लगानी है आपको इसके ऊपर मेंडिंग, जिससे कि आप एक्सपी करके इसको हील कर सकते हो। और उसके बाद में लगाना है आपको थ्रोनस थर्ड, अगर जो कोई मॉब आप पर अटैक करेगा तो उल्टो उसको डैमेज भी लगेगा। फिर आपकी अनब्रेकिंग थ्री, जो इसकी ड्यूरेबिलिटी को बढ़ाता है। तो फाइनली गाइस मैंने अपने बूट्स को भी फुल्ली इंचेंट कर लिया और सारी इंचेंटमेंट लगा दिए हैं। तो और बूट्स के साथ साथ मेरा फुल armor भी इंचेंट हो चुका, तो मैं इसको पहन करके दिखा देता हूँ। तो, तो ये देखिए कितना ज़्यादा एपिक दिखाई दे रहा है। तो चलिए अब अपने टूल्स को इंचेंट कर तो लेते। चलिए अब बढ़िया अपनी स्वॉर्ड को इंचेंट करने के, तो जल्दी से स्वॉर्ड को इंचेंट कर लेते हैं और अपनी स्वॉर्ड और इंचेंटमेंट बुक को ले लेते हैं। तो चलिए अब जल्दी से अब इसको इंचेंट कर लेते हैं। तो मैं बताने वाला हूँ कौन कौन सी इंचेंटमेंट लगानी है। तो सबसे पहले लगानी है आपको शार्पनेस फाइव जो ओवरऑल डैमेज को बढ़ाता है सभी मॉब के लिए। उसके बाद आपकी नॉकबैक सेकंड, जिससे कि आप किसी मॉब को हिट करोगे तो आपसे काफ़ी दूर चला जाएगा, नॉकबैक लग जाएगा। और उसके बाद में लगानी है आपको फायर एक्सेप्ट सेकंड, जिससे कि आप किसी मॉब को हिट करोगे तो उससे आपको पका हुआ फूड मिलेगा। और उसके बाद में लगानी है आपको लूटिंग थ्री, जिससे कि आपको एक्स्ट्रा लूट मिलने वाली है किसी मॉब को हिट करोगे तो। और उसके बाद में लगानी है आपको अनब्रेकिंग थ्री, जो इसकी ड्यूरेबिलिटी को बढ़ाता है। और उसके बाद में लगानी है आपको इसके ऊपर मेंडिंग, जिससे कि आप एक्सपी लेकर के इसको हील कर सकते हो। तो ये देखिए गाइस, मैंने ऑल इंचेंटमेंट बुक लगा ली है। तो मैंने अब इसको फुल्ली इंचेंट कर लिया है। तो अब बारी है अपनी एक्स को इंचेंट करने की। तो चलिए जल्दी से एक्स के पास चलते हैं और इसको इंचेंट कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको नेदरराइट का एक्स लेनी है और ये इंचेंटमेंट बुक। तो चलिए अब इसको इंचेंट कर लेते हैं। एक्स को यहाँ पर रखते हैं और सबसे पहले लगानी है आपको शार्पनेस फाइव, जो ओवरऑल डैमेज को बढ़ाता है सभी मॉब के लिए। उसके बाद में लगानी है आपको सिल्क टच, वैसे आप फॉर्चून थ्री भी लगा सकते हो। और उसके बाद में लगानी है आपको एफिशिएंसी फाइव, जो इसकी ब्रेक करने की स्पीड को बढ़ाता है, यानी माइनिंग करने की स्पीड को बढ़ाता है। और उसके बाद में लगानी है आपको अनब्रेकिंग थ्री, जो इसकी ड्यूरेबिलिटी को बढ़ाता है। फिर लगानी है आपको मेंडिंग, जिससे कि आप एक्सपी लेकर के इसको हील कर सकते हो। तो फाइनली गाइस मैंने अपनी एक्स को भी इंचेंट कर लिया और सारे इंचेंटमेंट बुक लगा दी है मैंने। ये देखिए आप इसको देख सकते हो, मैंने इसको फुल्ली इंचेंट कर दिया है। तो अब बारी है पिकैक्स को इंचेंट करने की। तो अपने नेदरराइट के पिकैक्स और इंचेंटमेंट बुक को निकाल लेते हैं, फिर इसको हम करते हैं यहाँ पर इंचेंट। तो सबसे पहले आपको इंचेंटमेंट लगानी है इसके ऊपर एफिशिएंसी फाइव, जिससे कि आपकी माइनिंग करने की स्पीड बढ़ जाती है इससे। और फिर लगानी है आपको फॉर्चून थ्री, वैसे आप सिल्क टच भी लगा सकते हो। और उसके बाद में लगानी है इसके ऊपर अनब्रेकिंग थ्री, जो इसकी ड्यूरेबिलिटी को बढ़ाता है। फिर लगानी है आपको मेंडिंग, जिससे कि आप एक्सपी लेकर के इसको हील कर सकते हो, यानी आपकी पिकैक्स कभी भी टूटेगी नहीं। तो फाइनली पिकैक्स भी हमारी फुल्ली इंचेंट हो चुकी है। तो अब बारी है सवाल को इंचेंट करने की। तो चलिए सवाल को इंचेंट कर लेते हैं। यहाँ से एक नेदराइट का सवाल लेते हैं और इंचेंटमेंट बुक को ले लेते हैं। और अब बारी है इसको इंचेंट करने की। तो चलिए सबसे पहले लगानी है आपको इसके ऊपर सिल्क टच, वैसे आप फॉर्चून थ्री भी लगा सकते हो। उसके बाद में लगानी है आपको एफिशिएंसी फाइव, जो इसकी माइनिंग करने की स्पीड को बढ़ाता है। और उसके बाद में लगानी है आपको अनब्रेकिंग थ्री, जो इसकी ड्यूरेबिलिटी को बढ़ाता है। फिर लगानी है आपको मेंडिंग, जिससे कि आप एक्सपी लेकर के इसको हील कर सकते हो, यानी बार बार ये इसको हील कर लोगे आप। तो फाइनली हमारा सवाल भी फुल्ली इंचेंट हो चुका है। तो अब बारी अपने होए को इंचेंट करने की। तो चलिए होए को इंचेंट कर लेते हैं और होए को ले लेते हैं। तो अब बारी अपने होए को इंचेंट करने की। तो चलिए होए को इंचेंट कर लेते हैं। और सबसे पहले लगानी है आपको सिल्क टच, और उसके बाद में लगानी है आपको एफिशिएंसी फाइव, और उसके बाद में लगानी है आपको अनब्रेकिंग थ्री, और फिर लगानी है आप और लगानी है आपको मेंडिंग, जिससे कि आप एक्सपी लेकर के इसको हील कर सकते हो बार बार। तो फाइनली अपना होए भी फुल इंचेंट हो चुका है। ये देखिए मैंने अपने सारे टूल्स जो हैं ये इंचेंट।
तो चलिए अब अपने trident को इंचेंट कर लेते हैं। तो सबसे पहले अपने trident को निकालते हैं और इंचेंटमेंट बुक को निकाल लेते हैं और अब इसको इंचेंट कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको इसके ऊपर इंचेंटमेंट लगानी है लॉयल्टी थ्री, जिससे कि आप इस trident को थ्रो करोगे तो वापस आपके हाथ में आ जाएगा। और उसके बाद में लगानी है आपको इम्प्लेनिंग फाइव, जो इसके डैमेज को बढ़ाता है। और फिर लगानी है आपको चैनलिंग फर्स्ट, जो कि आपको थंडर वाले मौसम में लाइटनिंग प्रोड्यूस करता है। फिर लगानी है आपको अनब्रेकिंग थ्री, जो इसकी ड्यूरेबिलिटी को बढ़ाता है। और उसके बाद में लगानी है आपको इसके ऊपर मेंडिंग, जिससे कि आप एक्सपी लेकर के इसको हील कर सकते हो। तो ऑलराइट गाइस, मैंने सारी इंचेंटमेंट जो वो लगा ली है इस trident पर और इसको ओवर पावर ही बना लिया है। और अब भाई अपने बॉ को इंचेंट करने की, तो चलिए बॉ को नहीं लेते और इंचेंटमेंट बुक को लेते हैं और अब इसको इंचेंट कर लेते हैं यहाँ पर। तो सबसे पहले लगानी है आपको इसके ऊपर इन्फिनिटी, जिससे कि आपके पास अगर जो एक तीर होगा तो आप इससे अनलिमिटेड तीर फायर कर सकते हो। उसके बाद में लगानी है आपको पाँच सेकंड, जिससे कि इसका नॉकबैक बढ़ जाता है। फिर लगानी है आपको पावर फाइव, जिस जो इसके डैमेज को बढ़ाता है। फिर लगानी है आपको इसके ऊपर फ्लेमिंग फर्स्ट, जो कि फ्लेमिंग तीर फायर करता है। और उसके बाद में लगानी है आपको इसके ऊपर अनब्रेकिंग थ्री, जिससे कि इसकी ड्यूरेबिलिटी बढ़ती है। ऑलराइट गाइस, तो मैंने अपने बॉ को भी फुल्ली इंचेंट कर लिया और सारे इंचेंटमेंट लगा दी हैं। तो चलिए अब करते हैं अपने क्रॉस बो को इंचेंट। तो चलिए सबसे पहले क्रॉस बो को निकाल लेते हैं और इंचेंटमेंट बुक को निकाल लेते हैं। तो सबसे पहले आपको इसके ऊपर इंचेंटमेंट लगानी है प्रेसिंग फोर, जिससे कि एक मॉब के पीछे दूसरा मॉब खड़ा हो तो दोनों को डैमेज लगेगा। फिर लगानी है आपको क्विक चार्ज थ्री, जिससे कि इसकी रिलोड स्पीड बढ़ती है। फिर लगानी है आपको अनब्रेकिंग थ्री, जिससे इसकी ड्यूरेबिलिटी बढ़ती है। और उसके बाद में लगानी है आपको मेंडिंग, जिससे कि आप एक्सपी लेकर के इसको हील कर सकते हो। तो ऑलराइट गाइस, मैंने इसको भी फुल्ली इंचेंट कर दिया और सारी इंचेंटमेंट को लगा दिया है। तो चलिए अब बारी है अपनी शील्ड को इंचेंट करने की। तो चलिए शील्ड को इंचेंट कर लेते हैं। तो सबसे पहले शील्ड को ले लेते हैं और इंचेंटमेंट बुक को ले लेते हैं और अब इसको इंचेंट कर लेते हैं। तो सबसे पहले इसके ऊपर लगानी है आपको अनब्रेकिंग थ्री, जो इसकी ड्यूरेबिलिटी को बढ़ाता है। फिर लगानी है आपको मेंडिंग, जिससे कि आप एक्सपी लेकर के इसको हील कर सकते हो। तो फाइनली गाइस फुल्ली इंचेंट कर दिया मैंने शील्ड को भी, जिससे कि वो और पावर बन चुकी है, कभी टूटेगी नहीं। एक्सपी लेकर के इसको हील कर सकते हो। फिर करते हैं अपने इलाइट्रा को इंचेंट। तो चलिए इलाइट्रा को ले लेते हैं। तो अब बारी अपने इलाइट्रा को इंचेंट करने की। तो चलिए इलाइट्रा को इंचेंट करते हैं। सबसे पहले लगानी है अनब्रेकिंग थ्री, जो इसकी ड्यूरेबिलिटी को बढ़ाता है। फिर लगानी है मेंडिंग, जिससे कि आप एक्सपी लेकर के इसको हील कर सकते हो। तो फाइनली इलाइट्रा को भी ओवर पावर बना दिया, क्योंकि इलाइट्रा सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है, जिससे कि आप कहीं भी उड़ सकते हो और ये एंडर ड्रैगन को मारने से पहले नहीं मिलता है। तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को करना।